सो दोस्तों फाइनली यहाँ पे अब हमें कंपटीशन देखने को मिल रहा है ola vs Ather के बीच में। दोनों को मतलब साइड बाय साइड अब खड़ा किया गया है। कुछ वीडियोस आपने देख ली होगी ऑलरेडी, यूट्यूब पे चल रही हैं ola vs Ather। और अगर आप यहाँ पे गौर करोगे तो जो ola है वो काफ़ी आगे निकल जाता है ऑन पेपर स्पेक्स के मामले में, और जो Ather है वो पीछे रह जाता है <laughs> ऐसा लगता है। तो आज की वीडियो में इसी के बारे में बात करेंगे। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है तरुण, आप देख रहे हो EV Gyan. चलिए इस वीडियो करते हैं स्टार्ट। तो दोस्तों अगर हम देखें ना ध्यान से तो Ather को भी अब समझ आ रहा है कि भाई ये जो स्कूटर था ये रियल था, ये मतलब वो नहीं था कि हवाबाजी करी। एक स्कूटर और भी आया था ना, तो उसकी तरह नहीं है हवाबाजी करी और स्कूटर आया ही नहीं। बट ola जो है वो सही में हमें देखने को मिल गया है। मे भी थोड़ा लेट हो जाए लेकिन मिल जाएगा, स्कूटर दिख गया है। और अगर यहाँ पे मैं थोड़ा साइड बाय साइड कंपेयर भी करा दूँ तो ola में आपको टॉप स्पीड अच्छी मिल रही है, ola में रेंज अच्छी मिल रही है, ola में फास्ट चार्जिंग तगड़ी मिल रही है, ola में फीचर बहुत बढ़िया मिल रहे हैं। दूसरी तरफ Ather की बात करें तो गुड
Good looks, good looks and good looks.
तो यहाँ पे मैं कह सकता हूँ जो Ather के बंदे जो Ather यूज़ करते हैं उनके पास अब एक ही वैलिड पॉइंट रह गया है कि भाई हमारा स्कूटर तो बहुत सुंदर दिखता है और जो ola वाला है वो अच्छा नहीं है, मज़ा नहीं आता, वो कार्टून लगता है, ये वो वगैरह वगैरह। लेकिन जो लुक्स की बात करें तो लुक्स यार सब्जेक्टिव होते हैं, किसी को पसंद आ सकता है ola और किसी को नहीं आ सकता है। लेकिन अगर हम ऑन पेपर देख रहे हैं तो यहाँ पे ola ही जीत रहा है और जो भी इनकी स्पेसिफिकेशन है बहुत ज़्यादा हाई है Ather के मामले में। तो Ather का यहाँ पे क्या है, बस Ather अब मुझे नज़र आ रहा है सिर्फ लुक्स के मामले में, जैसे स्पोर्टी स्टाइल पसंद होता है तो वो Ather की तरफ जा रहा है। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ में जो Ather आगे निकल रहा है वो है इनका जो थर्मल सिस्टम है। मतलब अगर आप Ather स्कूटर को ज़्यादा स्पीड पर भगाते हो, एक सर्टेन लिमिट होती है, उससे ऊपर जैसे लेके जाओगे तो इसके अंदर एक पंखा लगा होता है जिसे हम कूलिंग फ़ैन बोलते हैं, वो एक्टिवेट हो जाता है, जिससे इसकी जो बैटरी है, मोटर है, उसे मतलब ठंडा किया जाता है। लेकिन ola में अनफॉर्चुनेटली वो नहीं है। इन्होंने यहाँ पे अपना एक मैनेजिंग सिस्टम बना रखा है कि इससे ऊपर अगर हीट होता है तो जो थ्रॉटल है उसे कम कर देंगे, उसकी जो स्पीड है, परफॉर्मेंस को थोड़ी सी डिक्लाइन कर देंगे। तो ये हमें ola में देखने को मिल रहा है। हाँ, कुछ बंदों ने जो इसे ट्राई करा था तो वहाँ पर उन्होंने बताया था कि एक हाइपर मोड में जब थोड़े टाइम के लिए चलाते हो उसके बाद इसकी परफॉर्मेंस नीचे हो जाती है, स्कूटर उतनी परफॉर्मेंस नहीं देता है, जिससे जो बैटरी है, जो मोटर है, वो ठंडी हो सके। तो ये चीज़ तो यहाँ पे Ather ने काफ़ी अच्छी कर रखी है। दूसरी चीज़ यहाँ पे जो Ather ने करके दिखाई है वो है अपने सब्सक्रिप्शन प्लान्स को फ्री कर देना छः महीने के लिए, <laughs> जो कि काफ़ी कॉस्टली हुआ करते थे। अब यहाँ पे जो सीईओ है Ather एनर्जी के तरुण मेहता, उन्होंने हमें बोला था कि हम ये इसलिए कर रहे हैं कि हमारे जो स्कूटर यूज़र है ना, उन्हें एक एक्सपीरियंस मिल पाए, उन्हें पता तो चले कि ये है क्या यार। लेकिन हम सबको पता है ये कॉम्पिटिशन बाजी में किया जा रहा है। आप थोड़ा क्रोनोलॉजी को समझिए। Ola से हमने इतने दिन से पूछा कि भाई एक बार बता दो क्या सब्सक्रिप्शन प्लान होगा तुम्हारा, इन्होंने कुछ रिप्लाई नहीं आया। जैसी सिंपल एनर्जी ने बोला कि भाई हमारा कोई सब्सक्रिप्शन प्लान ही नहीं है, ola का खट से रिप्लाई आ जाता है कि भाई हमारा भी कोई प्लान नहीं है। उसके बाद थोड़े टाइम बाद जैसी ola लॉन्च हो जाता है, Ather को पता लग गया कि हाँ भाई ऑन रोड आ रहा है ये, तो मतलब आ रहा है, तो इन्होंने भी कह दिया कि भाई अब छः महीने के लिए हम भी फ्री कर रहे हैं। बट लेकिन ऐसा लगता नहीं है मुझे कि मुझे ऐसे ही लग रहा है कि भाई आगे जाके फ्री ही कर देंगे, क्योंकि यार देखो Ather के अंदर कोई अब ऐसी बात नहीं है, लुक्स के अलावा कुछ भी ऐसी बात बची नहीं है जो Ola को बीट कर पाए। तो डेफिनेटली यहाँ पे अब कंपटीशन बाजी होगी और कुछ कड़े स्टेप लेने पड़ेंगे Ather को भी। डेफिनेटली प्राइस तो मुझे लगता नहीं डिक्रीज़ होने वाला है, कोई नया प्रोडक्ट आ जाए तो आ जाए, लेकिन फिलहाल जो 450x उसकी प्राइस में तो कोई डिक्रीज़ नहीं होगा, इनके जो ऑफिशियल थे उन्होंने बता ही दिया था। लेकिन हाँ, ये जो कनेक्टिविटी फीचर्स वगैरह है ये डेफिनेटली हमें आगे जाके और भी फ्री देखने को मिल सकते हैं। अभी छः महीने के लिए करें हैं, मे बी परमानेंट फ्री हो जाए। और जो फ्री करें मैं आपको बता दूं, ये बंदे यूज़ भी करना शुरू कर चुके हैं। बहुत से बंदों के पास ऐसे ऐसे मेल आ चुके हैं कि आपका फ्री है, आप यूज़ करना शुरू करो। बहुत से बंदे कर भी रहे हैं। यहाँ पे बात अब ये है कि अगर इधर को अब टिकना है मार्केट के अंदर, कुछ तो कड़े स्टेप लेने होंगे। Ola दे रहा है कम प्राइस में इतनी ज़्यादा परफॉर्मेंस, वैसा कुछ Ather को भी करके दिखाना पड़ेगा। अब कुछ लोग आप में से यही कहेंगे कि भाई तू Ola को सस्ता कैसे बोल रहा है। तो गाइस अगर आप कंपेयर करोगे ना स्पेसिफिकेशन किसी भी इलेक्ट्रिक व्हीकल से, एक परफॉर्मेंस इलेक्ट्रिक व्हीकल से, तो Ola फिर भी सस्ता है। आप Ather को ही देख सकते हैं, दोनों की प्राइस डिफरेंस आपको यहाँ पे डिस्प्ले पे दिख रहा होगा, कितना डिफरेंस है इन दोनों के बीच में, और जबकि स्पेसिफिकेशन का अंतर इतना है। तो Ather भी फाइनली अब दबाव में आएगा, प्रेशर आएगा इन पे भी कि भाई अगर टिकना है तो कुछ ना कुछ करके दिखाना पड़ेगा। फाइनली जिस कंपटीशन का हम वेट कर रहे थे कि भाई स्कूटर में लड़ाई होनी चाहिए कंपनीज में, वो हमें देखने को मिल रही है Ather वर्सेस Ola में। लेकिन रिवोल्ट अभी भी अकेला बैठा है, उसकी अलग ही मोनोपोली चल रही है। हालांकि यहाँ पे Ola ने बोल दिया है कि नेक्स्ट ईयर हम इलेक्ट्रिक मोटरसाइकिल लेके आ रहे हैं, तो अगले साल रिवोल्ट का नंबर है। तो इन दोनों में तो हो गई है, अब मतलब हो क्या गई है यार, अच्छी बात है हमारे लिए, हमें अच्छा प्रोडक्ट मिले कंज्यूमर को। इसी तरह की अच्छी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो। मेरा नाम है तरुण, आप देख रहे थे EV Gyan. मैं मिलूंगा आपसे इसी तरह की नेक्स्ट वीडियो में।